हाई फ्रेंज आज हम बनाने जाने हैं सुजी से बिल्कुल ही नए नास्ता तो यहाँ पर मैंने सुजी लिया है सुजी मैंने एक टोरी लिया है तो इस रेस्पी में आप मोटी वाली सुजी हो या तो पत्री वाली इस रेस्पी में आप कोई भी सुजी यूज कर सकते हैं तो बालटी में बना रहे हैं, तो इसमें 2-3 ब्रेट भी उचाह कर सकते हैं, तो छोटे-छोटे पेस करके मैंने डाल दीआ हैं, तो इसमें हम डालेंगे 2 चमच दही, तो दही Went hard袋, या फ्रेश दही कोई-भी इसमें डाल सकते हैं, तो यहां पर मैंने दो चमस दही डाला है और एक ग्लास मैंने यहां पानी लिया है और इसे डाल कर हम बिलकुल इगाड़ा भूल तैयार कर लेंगे ब्रेड है जो अच्छे से सुजी में मिल जाता है तो इस तरह से हम मिला लेते हैं तो यहां पर मैंने तयार कर लिया है तो स्वाद निजार मैंने नमक डाला है और थोड़ा सा मैंने यह ग्ल की जीरा का पाउड़ा ठाला है और इसे हम अच्छे से मिला लेते हैं तो ग्वोल क को बिल्कुल इस तरह से रखना है है कि यहां पर मैंने पेन को गरम होने के लिए रख दिया है और इसमें मैंने एक चमस तेल डाला है और इसे अच्छे से मैंने फैला दिया है तो यहां पर गोल-गोल मैंने टमाटर को काट लिया है और वो मैंने इस पर डाला है ऐसी तरह मैंने गोलगल प्याज को भी काट लिया है और वो मैंने डाला है और थोरा से मैंने यहां मटर डाला है अगर आपको मटर पसंद नहीं है तो आप हटा सकते हैं और इस रेश्पी में आप अपने मन पसंद सब्जी भी डाल सकते हैं तो यहां पर मैंने अच्छा से डाल लिया है तो मैंने जो सुझी का गोल तैयार किया है तो इसके उपर से हम कवर कर देंगे ऐसे बिल्कुल ही मीडियम गैस पर पकाएंगे इस तरह से थोर थोर डाल डलकर हम इसे cover कर लेते हैं तो यह ओपर से बिलकुल ही पक गया है तो हम इस तरह से हिला कर देखते हैं तो बिलकुल यह pen छोड दिया है तो हम पहले plate में निकाल लेते है इसके बाद हम पैन में डालेंगे तो अगर आप पलटेएगा डिरेक्ट तो तुट सकता है यह देखिए दिखने में कितना सुन्दर लग रहा है तिसे हम इस तरह दाब लेते हैं तो यहां पर मैंने मलाई लिया है और मलाई को हम चारो तरफ से अच्छे से पहला लेते हैं इसमें आप चीज भी डाल सकते हैं अगर आपके पास चीज है तो चीज भी आप इसमें डाल सकते हैं इस तरह से हम मलाई को अच्छे से फैला लेते हैं तो मैंने चारो तरफ मलाई को फैला लिया है तो दो मिनट के लिए हम ढखन से ढख देते हैं तो दो मिनट हो गया है तो यह बिल्गुल ही हो गया है अच्छे से इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा चिली फ्लक्स और थोड़ा सा हम इसमें चाट मसाला डालेंगे अब गयस को हम बन कर देते हैं और इसे हम एक लेट में निकाल लेते हैं तो यहाँ पर हमने एक लेट में निकाल लिया है तब हम आपको इससे काट करके दिखाते हैं यह खाने में बहुत ज्यादा टेश्टी है तो एक बार आप मेरे तरीके से जर्यो ट्रै करें आपको ये पसंद आएगा तो ये सुवा साम कभी भी मन करे बना कर खा सकते है तो ये अंदर तक फिरकुल ही पग गया है ये आप देख सकते है तो इस रेस्पी को जरूर ट्राइ करना और मुझे कमेंट करके जरूर बताना ठैंक यू